घर बैठे निशुलक संगीत सीखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें जो आजकल के जो स्टूडेंट्स रहता हैं या जो म्यूजिक लिस्नर्स हैं जो उनका टेस्ट बदलता जा रहा है क्योंकि जो चल ही वही संगीत चलेगा जो चीजने चलेगी टेस्ट हमारा वैसा ही होता जाएगा जो क्योंकि यह संस्कृति का एक हिस्सा है संगीत हमारा तो तो हमारे जो शास्त्रि संगीत है वो भी कही न कहीं देखा जाये तो वैसे उभर रहा है ऐसा नहीं है पर क्यूंकि Western Music जादा हो गया है और Fusion जादा चल रहा है तो उस Fusion में हम देखा जाये तो वॉलिवॉड आ जाता है या फिर लोग भी जिस परकार का गीत संगीत बना रहे हैं नॉन फिल्मी भी जो एल्बम्स बनाते हैं या जो संगीत का ऐसे हैं जो फिल्म में न जाके अपना खुद का संगीत भी जो निर्माण करते हैं तो उसमें भी वो कही न कही वो अंग वो इस्तमाल करते हैं क्यूंकि वाद्ययंत्र वैसे हो गए हैं अब जो संगीत बनता है वो मशीनों पर बन रहा है और मशीन में भी जो instruments हैं वो western instruments हैं हार्मोनी मतबले पर संगीत बनाने वाले लोग कम हो गए हैं जो शास्त्रे संगीत से जुड़े होंगे वो बना लेंगे तो उनका रुजहान जो है उस संगीत की तरफ जादा है और वो कही न कहीं इसलिए भी है क्योंकि जैसा कि आपने बोला कि शास्त्रे संगीत जो है वो मनोरंजन का विशह नहीं है फिल्म संगीत या सुगम संगीत जो है वो मनोरंजन का विशह है वो दूसरों के लिए गाया जाता है उससे आप खुद को तो खुश करते हो पर सामने वाले को भी करते हो उसमें आध्यात्म का इतना लेना देना नहीं होता है उसमें न वो साहित्य होता है क्योंकि साहित्य के लिए वैसे शब्द वैसी सोच चाहिए जो उन में नहीं होती है यहना उसमें अलग-अलग विशय में बात होती है दिमाग की भी साधना होती है तो लोगों का रुजान उस तरफ जादा है तो कैसे आप समझाएं किसी विद्यारती को कि उसको क्या सीखना चाहिए सुगम सीखना चाहिए या शास्त्रे सीखना चाहिए क्योंकि सुगम मैं फिर मैं ये भी एड कर दूँगा साथ मैं कि हमारे प्रांतिय संगीत जो है वो भी हमें बहुत जादा कनेक्ट करता है जैसे कि कोई बिहार का है या कोई गुजरात का है या कोई पंजाब का है तो उसको वहां का संगीत बहुत जादा पसंद आता है तो वो यूँ कहते हैं हमें अगर भोजपूरी गायक बनना है तो हम भोजपूरी गायक कैसे बनेंगे तो क्या उसके लिए कोई अलग टेकनीक होती है क्या अलग चीज़ें सीखने होती है या कोई हमें पंजाब का है या कहीं का है गायक कुछ भी रियास तो वही करना पड़ेगा जो हम करते हैं यानि सारे गामा पदन इसा यह तो सब में होता है आपके थाठ हैं तो वह तो करने ही होंगे शुद्ध कोमल तेवर इसकी भी जानकारी करनी ही पड़ेगी तो और गले को भी तयार करना पड़ेगा चाहे वह भूचपूरी हो चाहे वह राजस्थानी हो चाहे और कहीं का हो जहां का भी हो अगर भारत में है तो कुछ न कुछ भारतियता उसमें होगी ही होगी और भारतियता यानि आमारे जो शास्त्र है उससे किसी न किसी तरह से उस तरह का कोई रागदारी होगी कुछ बेम्हें कोई होका तो जो भी हो गले की तैयारी के लिए भी रियास तो यही करना पड़ेगा और समझ के लिए भी रियास तो ऐसा है कि जैसे कोई बिना सीखे बस गला थोड़े सा काम काम कर देता है तो कोई गालत है लिकिन उसम worrying बहें चाहिए वो नहीं आता है नहीं आता है क्योंकि आपने उसको अभ्यास ही नहीं किया और सिधा सुन-सुन के या फिर अपना गला जितना चलता है उतना काम कर लिया लेकिन उसको रियास्त तो करना पड़ेगा आपको फिर उसके बाद आप टेक्निकली उस चीज़ को जिसे राजस्थान में गाया जाता है मांड गाते हैं साथ पहले आप गला तयार करो उसके बाद मांड गायकी का क्या तरीका है उसको सीख लो वो सीखना पड़ेगा ठीक है आपको क्लासिकल नहीं गाना है लेकिन मांड सीखना है आपको गड़वाली गाने का क्या धंग है वो सीखना है तो आप आप वहान से सीख सकते हो पर गले को तैयार करना, दिमाग को तैयार करना, वह तो आपके सरगम और ये सब है रियाज, तो करना ही चाहिए मेरा ख्याल से तो को जो भी गाने वाला है, Pierce, क्यों भी गा रहा रा था, तो भी उसको रियास तो हिंदुस्तानी करना ही चाहिए तब उसका गला चलेगा और उसको सूर की समझ पैदा होगी तो उसके लिए यह आवश्चक है मेरे खाल से तो शास्त्री संगीत अगर आपन सीखते हैं तो हर प्रकार का संगीत हम बिल्कुल गा सकते हैं हमारी समझ उत यह रूजान उदर होने लगेगा दीरे दीरे क्योंकि उसमें जो तत्व है जो बात है उसमें उसकी जो खूबसूरती है वो आपको धीरे ध्यान में आने लगे कि का यह तो बड़ी अच्छी चीज है तो आप उदर हो जाओगी और मैं सुवे कम तुम से भात कर रहा था कि मुझे ऐसा लगता है कि क्लासिकल गाना शास्त्रिया वो आसान है बनिस्पत की घजल या भजन गाने के अना मुझे लगता है क्योंकि बड़े इत्मिनान से गाता है आप एक विलंबित ख्याल गा रहे हो ठीक है आपने सा गम लेकर छोड़ दिया आराम से बैठे हो ठीक है आपके मन में उपजा फोड़ी दे रुक के फिर वापस गा लिए अब आप गजल गा रहे हो तो वो तो दादरा चल रहा है तो एक दो तीन चार पांच चे गया और अगर विलंबित गा रहे हैं जो भी है ना दृत गा रहे हैं तो भी वह यह घ्र भी बात है लेकिन कम से कम ऐसा थो थे नहीं है वह गलत हो गया अपने मन से गार है एक लाइन है उसको च्छे मातरा में अगर लाइट करनी है उसमें लाइट में तो आपको करनी ही करनी है और दो आत वाद धर भं से लगाहा वह वह खायाल की तरह यह अ जिसमें कि भजन घजल या भुजपूरी अंग या प्रांतिय क्या दें हम जैसे भुजपूरी को राजस्थानी अमराथी संगीत जो वहां का स्पेशल संगीत है वह प्रांतिय संगीत और घजल गीत भजन ठुमरी दादरा ये सब भी आ गया तो ये सब के तरीखे होते हैं खाली अलग बाकी सीखना यही होता है जब शास्त्रिय गाईकी अगर आपको आती है फिर सिर्फ उसका ढंक कैसा है कि उसकी गाईकी कैसी होती है जाहिर बात है अगर आप क्लासिकल गाते नहीं है आपस में तो वह बेकार लगेगा तो यह चीज है कि शास्त्रिय संगीत सीखने के बाद बाकी गाईकियों के तरीके आप सीख लो कि किस ढंक से है तो आ जाएगा जब जीद सिंग साब को सुनना थोड़ा सा वह यूज करते हैं हूँ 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 कि वह बहुत कम करते हैं तो इस तरह का आप लेते हैं तो इतना सा तो मतलब हो सकता है जैसे कि जो चीज मुझे भी लगती है कि जैसे शास्त्री संगीत के जो अभूशन है जो मीन, गमक, खटका, मुर्की यह जो चीज है या जिस ढंक से स्वरका लगाव होता है यही अभूशन हम सब में नहीं लगाते हैं जैसे अगर हम ठुमरी गाएंगे तो उसमें अभूश क्लासिकल आप कोई ख्याल गा रहे हो तो उसकी लएका ढंक अलग होगा अर अगर काई की में नहीं होगा उसमें अजाकत होती है अब आप लाइट घाउगे तो ज्यादा होगी, अब क्लासिकल में आप तान मारते हो, इन है हमि कुझान की धरगात